और रहिया जनपत के अजीत मल थाना छेत में लॉकडाउन के चलते बाहर से आयुवक को कस्वे के विद्याती पब्लिक स्कूल में बनाए गए शेल्टर हाउस में कौरेंटाइन किया था मंगलवार को शेल्टर हाउस में बड़ी धुमधाम से शादी हुई उपजिलादिकारी अजीत मल रमेश यादव ने नव विवाहित जोड़े को आशिरवात दिया दिल्ली निवासी बाबुराम ने अपनी पुत्री राधा की शादी छेतर के सिक्रोडी गाउन निवासी संतोस कुमार के पुत्र स्रीकांद के साथ तैंकी थी मार्च मा में बाबु राम अपने परिवार के साथ रिशेदारी में जंड़ा चड़ाने छेट के गाउं शाहपूर बेदी आया था जिसके बाद 22 मार्च को लागडाउन लग दिया तो वो वापस दिली नहीं जा सका वो सिकरोडी निवासी संतोस कुमार का पुत्र स्रीकांद भी बाहर नौकरी करता था लागडाउन के चलते जब वो घर आया तो कस्वे के विद्यादी पबलिक स्कूल में उसे 14 दिन के लिए कोरंटाइन कर दिया गया इसी बीच शादी की डेढ़ भी नजदीक आ गई तो दोनों के परिजोनों ने शेल्टर होम में शादी करने का फैसला लिया जिस पर उपजिलादिकारी ने दोनों पक्छों को शादी करने की अनुमती भी दे दी मंगलवार की राग शेल्टर हाउस में उपजिलादिकारी रमेस यादव और विद्याले के प्रबंधक सुधीर गुपता परधानाचार गोपाल डे की मौजूदगी में शोशल डिस्टेंज को ध्यान में रखते हुए शादी कराई गई और नव विबायत जोड़े को आशिरवाद दिया गया ब्यूरी रिकोर्ट तेजस खबर